लहसुन का अगर मंडी में अच्छा भाव चल रहा होता है तो सभी किसान भाइयों के मन में यही सवाल आता है कि लहसुन को जल्दी तैयार यानी कि जल्दी पका कर कैसे बाहर निकाले। ऐसे में किसान भाई लहसुन में प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का प्रयोग करते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे लहसुन में सिजेंटा की Cultar का प्रयोग कब करना चाहिए, स्प्रे करने का सही समय कौन सा होता है, कितनी मात्रा लेनी है, इसकी कीमत क्या पड़ती है, स्प्रे करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और लहसुन की फसल में अगर आप इसका स्प्रे कर रहे हैं तो किस प्रकार से ये कार्य करती है। नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। इस वीडियो में आपको लहसुन में सिजेंटा कंपनी की Cultar के प्रयोग की पूरी जानकारी दी जाएगी। आप इस वीडियो को पूरा देखिए। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, पास में घंटी के निशान को ज़रूर दबाइए, जिससे हम आगे जब भी नया वीडियो अपलोड करें तुरंत आपको जानकारी मिल जाए। किसान भाइयों, सिजेंटा कंपनी की Cultar एक बेस्ट PGR है, यानी कि प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर। पौधे की ग्रोथ को रोककर कंद का विकास अच्छे से करने वाला यह एक पॉपुलर PGR है। बहुत से किसान भाई Cultar का प्रयोग करते हैं, बहुत से किसान भाई इसके बारे में जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं लहसुन की फसल में इसके प्रयोग के सही समय की। वैसे तो किसान भाइयों, कंद वर्गीय फसलों में इसका प्रयोग कंद बनते समय किया जाता है। किसान भाइयों, अगर आपके लहसुन में कंद बनना शुरू हो चुका है, कंद पक चुका है, तो आपको लहसुन को बाहर निकालने से 10 से 15 दिन पहले Cultar का स्प्रे करना चाहिए। लहसुन की जो ऊपरी ग्रोथ होती है उस ग्रोथ को यह एक प्रकार से पूरी तरह से रोक देती है, जिससे सभी पोषक तत्व कंद के निर्माण में लग जाते हैं, जिससे कंद जल्दी से मोटा बनने लगता है। किसान भाइयों, Cultar का स्प्रे आप तब ही करें जब आप लहसुन को 10-15 दिन के अंतराल में बाहर निकालने वाले हो, उससे पहले आप Cultar का स्प्रे कर सकते हैं। जब भी आप Cultar का स्प्रे करें तो खेत में नमी होना ज़रूरी है। यह एक प्रकार से आपके पौधे की ऊपर की एकदम ग्रोथ को रोक देगा, ऊपर की पत्तियां धीरे-धीरे सूखने लगेगी और सभी पोषक तत्व कंद के निर्माण में लग जाएंगे। किसान भाइयों, यह एक प्रकार से पौधे की ग्रोथ को रोककर कंद को बड़ा बनाने का काम करता है। अब बात करते हैं प्रति एकड़ डोज की, तो एक एकड़ में आपको लगभग 80 से 90 एम एल Cultar का स्प्रे करना चाहिए। यह एक बेस्ट PGR है। किसान भाइयों, अब बात करते हैं इसकी कीमत की, तो इसके 50 एम एल की कीमत लगभग 300 से 350 रुपये के आसपास होती है। अलग-अलग क्षेत्रों में कीमत कम या ज़्यादा भी हो सकती है। किसान भाइयों, Cultar का स्प्रे करते समय कुछ ऐसी सावधानियां हैं जिनको आपको ध्यान में रखना चाहिए। जब भी आप Cultar का स्प्रे करें तो खेत में नमी होना ज़रूरी है। साथ ही आप तब ही Cultar का स्प्रे करें जब आपके लहसुन की फसल आखिरी स्टेज में चल रही हो, लहसुन में आधे से ज़्यादा कंद बन चुका हो, उस समय ही आप Cultar का स्प्रे करें।
लहसुन में कल्टार का स्प्रे करने के बाद आप 10 से 15 दिन के अंतराल में लहसुन को बाहर निकाल सकते हैं। ज़्यादा दिन तक आप लहसुन को खेत में खड़ा ना रखें। किसान भाइयों, इसका स्प्रे करने से लहसुन की ऊपरी ग्रोथ को रोककर कंद के विकास को अच्छे से किया जा सकता है, कंद मोटा बनता है। तो किसान भाइयों, ये थी छोटी सी जानकारी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर जरूर करें। मिलते हैं नई वीडियो में। धन्यवाद। जय किसान।